शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट Current Affairs इस यूट्यूब यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज दिनांक 10 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद लाजवाब 10 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs. तो दोस्तों let's start our today session with quote of the day. तो दोस्तों today's quote of the day है life begins at the end of your comfort zone. तो दोस्तों आपकी लाइफ तभी शुरू होगी जब आपके आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आओगे। तो दोस्तों कंफर्ट जोन से बाहर आकर कुछ आप एक्सेलेंट कर सकते हो, यह कॉन्फिडेंस जगाने के लिए आज का यह सेशन हमने अरेंज किया है। तो दोस्तों life begins at the end of your comfort zone. तो कंफर्ट जोन को तोड़ के आप हमेशा ही आप एक्सेलेंट वर्क कर सकते हो। तो दोस्तों on this beautiful note let's start our today session that is tenth October 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों। तो दोस्तों let's start with the highlights of the day. तो तो दोस्तों आज अपन क्या क्या देखेंगे वो एक बार देख लेंगे। तो दोस्तों हाल ही में World Migratory Bird Day के रूप में मनाया गया और हाल ही में 2022 का Nobel Prize for Physics दोस्तों किसे मिला वो भी देख लेंगे। और दोस्तों हाल ही में ईरानी कप का खिताब किसने जीता वो भी देख लेंगे। और दोस्तों हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने किसे अपना नेशनल आइकॉन बनाया और हाल ही में F I B A women's basketball world cup का खिताब किसने जीता वो भी देख लेंगे। और हाल ही में किस को us में यानी कि यूएसए में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया उनके अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन द्वारा। और हाल ही में कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया वो भी देख लेंगे। हाल ही में Indian American chambers of commerce के नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में चौवनवे नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया वो भी देख लेंगे। और हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हाल ही में महिलाओं के स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को बढ़ावा देने के लिए हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया, उसके बारे में जानकारी दे दूंगा। और हाल ही में उत्तर प्रदेश में फैज़ाबाद कैंट का नाम बदल कर क्या कर दिया वो भी देख लेंगे। और हाल ही में नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में 2022 के रूप में ही मनाया गया, वह किस दिन मनाया गया वो भी देख लेंगे। और हाल ही में शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया वो भी देख लेंगे दोस्तों आज की इस सेशन में। तो दोस्तों on this beautiful note let's start our today session that is tenth October 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों। तो दोस्तों वी हैव फर्स्ट क्वेश्चन. तो दोस्तों हाल ही में World Migratory Bird Day के रूप में कब मनाया गया? तो दोस्तों हर साल सेकेंड सैटरडे ऑफ मई और सेकेंड सैटरडे ऑफ अक्टूबर को World Migratory Bird Day के यानी कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया गया। तो दोस्तों सेकेंड सैटरडे ऑफ मई यानी कि इस साल 14 मई को मनाया गया वर्ल्ड Migratory Bird Day और सेकेंड सैटरडे ऑफ अक्टूबर यानी कि 8 अक्टूबर 2022 को World Migratory Bird Day यानी कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों 4000 से भी ज़्यादा डिफरेंट बर्ड स्पीशीज़ प्रवासी पक्षी है। तो दोस्तों टोटल बर्ड के पॉपुलेशन के हिसाब से 40% बर्ड पॉपुलेशन के माइग्रेटरी बर्ड है दोस्तों, जो कि अपने खाने के लिए एक जगह से दूसरी जगह पे जाते हैं, उनको ही दोस्तों माइग्रेटरी बर्ड यानी कि प्रवासी पक्षी के रूप में पहचाना जाना जाता है। तो दोस्तों हाल ही में माइग्रेटरी बर्ड के बारे में जानकारी एवं जागरूकता बढ़ाने के लिए हाल ही में 8 अक्टूबर को World Migratory Bird Day यानी कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों खाने की खोज में यह पक्षी एक ठिकाने से दूसरे ठिकाने पे चले जाते हैं, उनको ही माइग्रेटरी बर्ड डे के रूप में कहा जाता है दोस्तों। और दोस्तों इनके बारे में जानकारी एवं जागरूकता बढ़ाने के लिए यह रोज़ मतलब हर साल यह दिवस दो दिन को मनाते हैं, second Saturday of May month और second Saturday of October month को यह दिवस मनाया जाता है। और मई को अपन ने 14 मई को मनाया और अभी 8 अक्टूबर 2022 को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों खाने को ढूंढते हुए यह बर्ड एक कोने से दूसरे कोने सफ़र करते हैं। और दोस्तों हाल ही में कंजर्वेशन ऑफ अफ्रीकन यूरेशियन और माइग्रेटरी वाटर बर्ड्स के द्वारा यूनाइटेड नेशन में प्रस्ताव रखा गया था यह दिवस मनाने का, और यूनाइटेड नेशन ने 2006 से यह दिन हर साल दो बार मनाने की घोषणा की थी दोस्तों हाल ही में। तो दोस्तों हाल ही में 8 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया जाता है दोस्तों। तो अभी अक्टूबर में मनाए गए जितने भी इम्पोर्टेंट डेज थे उनके बारे में जानकारी दे दें दे देंगे। तो दोस्तों 1 अक्टूबर को अपन ने इंटरनेशनल ओल्डर पर्सन डे के रूप में मनाया गया और वर्ल्ड वेजिटेरियन डे के रूप में भी मनाया गया, इंटरनेशनल कॉफ़ी डे भी मनाया गया, national voluntary blood donation day के रूप में मनाया गया और ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ यह अक्टूबर मंथ के रूप में मनाया जाता है। दो अक्टूबर को वर्ल्ड फार्म एनिमल्स डे, एक सौ अठारहवीं एनिवर्सरी ऑफ लाल बहादुर शास्त्री और इंटरनेशनल नॉन वायलेंस डे और गांधी जयंती के रूप में मनाया गया दो अक्टूबर को। और नेशनल वाइल्ड लाइफ वीक यह 2 से 8 अक्टूबर 2022 के बीच में मनाते हैं और 4 से 10 अक्टूबर 2022 के बीच में वर्ल्ड स्पेस वीक मनाया। 4 अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल वेलफेयर डे के रूप में मनाया गया। 5 अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर्स डे के रूप में मनाया गया। 6 अक्टूबर को वर्ल्ड सेरेब्रल सेरेब्रल पल्सी डे के रूप में मनाया गया। सात अक्टूबर को विश्व कपास दिवस, वर्ल्ड कॉटन डे। आठ अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे के रूप में मनाया गया दोस्तों। तो दोस्तों यह थे अक्टूबर माह में जितने भी अपन ने महत्वपूर्ण दिवस मनाए उसके बारे में जानकारी दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में अपन ने आठ अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस के रूप में मनाया गया है दोस्तों। तो दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट पे। तो दोस्तों हाल ही में 2022 का नोबेल प्राइज़ फॉर फिजिक्स के रूप में किसे चुना गया, किसे सम्मानित किया गया दोस्तों? तो दोस्तों हाल ही में 2022 का Nobel prize for physics Alain Aspect, John F Clauser और एंटन ज़ेलिंगनर जी को दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों the Royal Swedish Academy of Sciences द्वारा 2022 का नोबेल प्राइज़ फॉर फिजिक्स के रूप में Alain Aspect, John F Clauser और एंटन ज़ेलिंगनर जी को दिया गया दिया गया। तो क्वांटम मैकेनिक्स में एक्सेलेंट वर्क के लिए इन तीनों को नोबेल प्राइज फिजिक्स का नोबेल प्राइज़ 2022 का दिया गया है दोस्तों। और दोस्तों उनको यह पुरस्कार for the experiments with entangled photons, establishing the violation of Bell inequalities और pioneering the quantum information science के लिए दिया गया। तो दोस्तों इन शॉर्ट क्वांटम मैकेनिक्स में एक्सेलेंट वर्क के लिए इन तीनों को 2022 का फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में अभी मैंने कल ही आपको पढ़ाया था कि स्वांते पैबो जी को नोबेल प्राइज़ फॉर मेडिसिन के रूप में दिया गया था दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में 2021 का फिजिक्स का पुरस्कार किसे चुना गया था? तो क्लाउस हैसलमैन, साइकुरू मनाबे और जियोर्जियो पेरिसी जी को 2021 का फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार दिया गया था दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में इन तीनों को क्वांटम मैकेनिक्स में एक्सेलेंट वर्क के लिए यह पुरस्कार दिया गया है दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में मैंने आपको बताया था कि नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 से हुई थी। यह पुरस्कार डायनामाइट के इन्वेंटर अल्फ्रेड नोबेल के नाम से दिया जाता है। 1901 से शुरू की थी, जिसकी स्थापना अठारह में ही हो गई थी दोस्तों। 1895 में इसकी शुरुआत हुई थी, पर 1901 से इसे नोबेल पुरस्कार देने की शुरुआत की गई थी। और दोस्तों नोबेल प्राइज़ यह सिक्स फील्ड्स में दिए जाते हैं, medicine, physics, chemistry, economics, literature और पीस। और मेडिसिन, फिजिक्स, केमिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और लिटरेचर के नोबेल पुरस्कार स्वीडन स्वीडन के स्टॉकहोम में दिए जाते हैं, लेकिन नोबेल प्राइज़ फॉर पीस यह ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है। और भारत के पहले व्यक्ति नोबेल प्राइज़ पाने वाले अपने रविंद्रनाथ टैगोर जी थे।
उनको दोस्तों नाइनटीन थर्टी थर्टीन में गीतांजलि के लिए लिटरेचर में यह नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और our latest Nobel award winner 2019 में इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज़ अभिजीत बैनर्जी को दिया गया था। और दोस्तों हाल ही में इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज़ 1968 में शुरू किया गया था और 2021 में डेविस जूलियस और आर्डेन पेटापुटियम को मेडिसिन का नोबेल प्राइज़ मिला था और 2022 का मेडिसिन का नोबेल पुरस्कार स्वांते पैबो जी को दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में 2022 का नोबेल पुरस्कार फॉर फिजिक्स के रूप में Alain Aspect, John F Clauser, Anton Zeilinger जी को दिया गया है दोस्तों, इनको सम्मानित किया गया। और 2021 का क्लाउस हेसलमैन, साइकुरु मनाबे और जियोर्जियो पेरिसिन तीनों को ही दिया गया था दोस्तों फिजिक्स का अवार्ड नोबेल पुरस्कार। नेक्स्ट पे चलते हैं तो हाल ही में ईरानी कप का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों हाल ही में ईरानी कप का खिताब शेष भारत यानी कि रेस्ट इंडिया टीम ने जीता। तो दोस्तों लगातार नहीं यानी कि टोटल 29 बार जीतकर इन्होंने रिकॉर्ड भी बना दिया दोस्तों ईरानी कप जीतने का शेष भारत रेस्ट इंडिया ने। तो सौराष्ट्र को फाइनल्स में हराकर शेष भारत ने जीता ईरानी कप। और दोस्तों अभी डुरंड कप जो कि एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब है और वर्ल्ड का तीसरा सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कप है दोस्तों, जो कि बेंगलुरु एफसी ने पहली बार जीता था दोस्तों, जिसके कप्तान थे हमारे सुनील छेत्री जी और उनकी कैप्टनसी में बेंगलुरु एफसी ने पहली बार ही डुरंड कप को जीता है दोस्तों। और दोस्तों किसको हरा के? मुंबई सिटी एफसी को हरा के। और दोस्तों अभी वेस्ट जोन ने साउथ जोन को हराकर दुलीप ट्रॉफी 2022 को जीता था। वेस्ट जोन के कप्तान थे Ajinkya Rahane, man of the match finals में रहे थे यशस्वी जायसवाल और man of the tournament Jaydev Unadkat रहे थे। और दोस्तों हाल ही में एशिया कप 2022 को श्रीलंका ने जीता पाकिस्तान को हरा के। अभी रणजी ट्रॉफी 2022 को मध्य प्रदेश ने जीता दोस्तों पहली बार मुंबई को हरा के। और पंद्रहवा आईपीएल गुजरात टाइटंस ने जीता rajasthan रॉयल्स को हरा के। और दोस्तों इसी तरह से क्रिकेट के ट्रॉफी जितनी भी है उतने के बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ। तो एक तो हो गई Irani cup, Duleep trophy, Ranji trophy, C K Naidu trophy, Deodhar trophy, Nehru cup, Sahara cup, Jhansi Rani trophy. यह all trophies are related to cricket दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में पचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी को केरल ने जीता था वेस्ट बंगाल को हरा के। और Santosh trophy is associated with the football. तो हाल ही में ईरानी कप का खिताब शेष भारत ने जीता है। रेस्ट इंडिया टीम ने फाइनल्स में सौराष्ट्र को हरा के उनतीसवीं बार जीतकर ईरानी कप को जीतकर एक रिकॉर्ड भी बना दिया गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं तो दोस्तों हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने यानी कि चुनाव आयुक्त ने पंकज त्रिपाठी जी को नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया। तो बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता पंकज त्रिपाठी जी को इलेक्शन कमीशन ने नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया। तो दोस्तों हाल ही में 25वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर हमारे राजीव कुमार जी है, उन्होंने ही पंकज त्रिपाठी जी को नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया। और हाल ही में bihar राज्य के स्टेट आइकॉन भी रह चुके हैं पंकज त्रिपाठी जी। फिनो पेमेंट्स बैंक के ब्रांड एम्बेसडर भी बने थे दोस्तों पंकज त्रिपाठी, और कृषि नेटवर्क एप्लीकेशन के भी ब्रांड एम्बेसडर रहे थे पंकज त्रिपाठी। तो हाल ही में इलेक्शन कमीशन जिसकी स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी, इसीलिए अपन 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे और 25 जनवरी को ही अपन नेशनल टूरिज्म डे के रूप में भी मनाते हैं दोस्तों। तो दोस्तों उसी इलेक्शन कमीशन ने पंकज त्रिपाठी जी को नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया। और दोस्तों हाल ही में वाइस इलेक्शन कमिश्नर कौन दोस्तों किसे चुना गया था? अजय भादु जी को। और आपको 25वें चीफ इलेक्शन कमिश्नर तो पता ही है राजीव कुमार जी को चुना गया था। और पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बन गए थे? सुकुमार सेन जी। पहली महिला चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन बन गई थी? वी एस रमा देवी। और हाल ही में एम एस धोनी जी गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर चुने गए थे। ऋषभ पंत जी उत्तराखंड के brand ambassador, Neeraj Chopra ji good dot और टाटा ए आई ए और बायजूस के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में चुने गए थे। तो हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने पंकज त्रिपाठी जी को नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में federation of international basketball association यानी कि F I B A women's basketball world cup का खिताब किस टीम ने जीता? तो हाल ही में F I B A women's basketball world cup का खिताब यूएसए ने जीता। तो ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था दोस्तों F I B A women's basketball world cup, जिसको us ने जीता दोस्तों china को हरा के। तो लगातार चौथा F I B A world cup title है दोस्तों us टीम का, और टोटल में ग्यारहवां टाइटल है दोस्तों us टीम का। तो हाल ही में federation of international basketball association women's F I B A women's basketball world cup का खिताब यूएसए ने जीता china को हरा के दोस्तों। और दोस्तों एफ आई बी ए यानी कि federation of international basketball association की स्थापना 1932 में हुई थी, जिसका हेडक्वार्टर मिज स्विट्ज़रलैंड में है। तो हाल ही में F I B A women's basketball world cup 2022 का खिताब us ने जीता है दोस्तों। लगातार चौथी बार यह वर्ल्ड कप टाइटल जीता और टोटल में ग्यारहवां टाइटल है दोस्तों us टीम का। और हाल ही में Copa America football tournament Argentina ने जीता था ब्राज़ील को हरा के। यूरो कप 2020 को इटली ने जीता इंग्लैंड को हरा के। Thomas cup which is associated with the men's badminton championship वो दोस्तों इंडिया ने जीता था इंडोनेशिया को हरा के। Uber cup which is associated with the women's badminton championship जिसको 2022 में साउथ कोरिया ने जीता था china को हरा के। तो हाल ही में F I B A women's basketball world cup का खिताब यूएसए ने जीता china को हरा के। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में us में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किसे गया आ, किया गया?
तो हाल ही में डॉक्टर विवेक लाल जी को यूएसए में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो भारतीय मूल के डॉक्टर विवेक लाल जी को यूएस में, america में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो जनरल अटोमिक्स के सीईओ डॉक्टर विवेक लाल जी को us में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन जी ने स्वतः खुद डॉक्टर विवेक लाल जी को us में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो उनके शानदार कामों के लिए, एक्सेलेंट वर्क के लिए डॉक्टर विवेक लाल जी को life time achievement award in US से सम्मानित किया गया। और हाल ही में चेंज मेकर अवार्ड से सृष्टि बख्शी जी को चुना गया। हेरमन कैस्टन अवार्ड को जीतने वाली अभी मीना कंदासामी जी बन गई थी। और दोस्तों हाल ही में तेलुगु लेखक और राइटर, तेलुगु लेखक और अभिनेता तनिकेला भरनी जी को लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था दोस्तों। तो हाल ही में डॉक्टर विवेक लाल जी को us में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो हाल ही में कनाडा इंडिया फाउंडेशन ने पंद्रहवें एनुअल मीट में वेदांता के चेयरमैन अलिन, अनिल अग्रवाल जी को कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो वेदांता ग्रुप के प्रेसिडेंट अध्यक्ष है दोस्तों अनिल अग्रवाल जी, उनको ही कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। उनके एक्सीलेंट कामों के लिए अनिल अग्रवाल जी को कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है दोस्तों। तो हाल ही में अनिल अग्रवाल जो कि वेदांता ग्रुप के प्रेसिडेंट है, उनको कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो कनाडा इंडिया फाउंडेशन ने अपने पंद्रहवें एनुअल मीट में वेदांता के चेयरमैन अनिल अग्रवाल जी को कनाडा में ग्लोबल इंडियन का अवार्ड दिया। और हाल ही में वर्ल्ड ग्लोबल एनर्जी अवार्ड से प्रोफेसर कौशिक राजशेखर जी को चुना गया। और के पी कुमारन जो कि एक मलयालम डायरेक्टर है दोस्तों, फिल्म डायरेक्टर, उनको हाल ही में केरल का सर्वोच्च पुरस्कार जेसी डैनियल पुरस्कार भी दिया गया। और के पी कुमारन जी को ही अड़सठवें नेशनल अवार्ड्स में बेस्ट डायरेक्टर का खिताब भी दिया गया। और हाल ही में तनुजा नेसारी जी को यूनाइटेड किंगडम पार्लियामेंट ने आयुर्वेद रत्न अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में अभी कनाडा का नाम है तो कनाडा ने ए आर रहमान के नाम पे एक सड़क का नाम रख दिया। हाल ही में सिक्सटी फिफ्थ कॉमनवेल्थ समिट कनाडा के हेलीफैक्स में हुई थी। और फीफा 2022 का आयोजन तो कतर दोहा में होगा, पर फीफा 2026 का आयोजन तीन देशों में होगा, us, कनाडा, मैक्सिको। और US Canadian writer Ruth Ozeki ji को the book of form and emptiness novel के लिए वुमन फिक्शन अवार्ड भी दिया गया था दोस्तों। तो हाल ही में वेदांता ग्रुप के चेयरमैन अनिल अग्रवाल जी को कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में Indian American chamber of commerce के नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में किसे चुना गया?
तो हाल ही में चौवनवे Indian American chambers of commerce के नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में ललित भसीन जी को चुना गया। तो हाल ही में Indian American chamber of commerce के राष्ट्रीय अध्यक्ष नेशनल प्रेसिडेंट के रूप में ललित भसीन जी को चुना गया, जो कि चौवनवे नेशनल प्रेसिडेंट चुने गए। जिसका उद्देश्य क्या है दोस्तों यह Indian American chamber of commerce का? तो भारत और us के ट्रेड और कॉमर्स को बढ़ावा देना यह उद्देश्य है दोस्तों Indian American chamber of commerce का, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो इसके अभी चौवनवे नेशनल प्रेसिडेंट राष्ट्रीय अध्यक्ष ललित भसीन जी को चुना गया है दोस्तों। और दोस्तों हाल ही में संजीव कुमार जी रेलटेल के सीएमडी के रूप में चुने गए थे। और दोस्तों हाल ही में डॉक्टर राजीव बहल जी आईसीएमआर के डायरेक्टर जनरल के रूप में चुने गए थे। और हाल ही में नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी सीएसआईआर की पहली महिला डायरेक्टर जनरल बनी थी। और दोस्तों हाल ही में Indian American chamber of commerce के नेशनल प्रेसिडेंट राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ललित भसीन जी को चुना गया है दोस्तों, नियुक्त किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने आ, कौन सा नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया ताकि महिलाओं के लिए काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है यह। तो दोस्तों हाल ही में राष्ट्रपति रा, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। तो दोस्तों वुमेन्स के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। तो अहमदाबाद गुजरात में यह स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया, जिसका नाम हर स्टार्ट रखा गया है। तो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को अहमदाबाद गुजरात में लॉन्च किया गया, जिसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो वुमेन एम्पावरमेंट वाले स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना। यह प्लेटफॉर्म वुमेन इनोवेशन और स्टार्टअप प्रयासों को बढ़ावा देगा और प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर के लिए स्टार्टअप्स को जोड़ने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया दोस्तों अहमदाबाद गुजरात में। तो हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है दोस्तों। और दोस्तों यह प्राइवेट और गवर्नमेंट सेक्टर के लिए को स्टार्टअप से जोड़ने के लिए महिलाओं के एम्पावरमेंट के लिए यह प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया, जो कि स्टार्टअप प्लेटफॉर्म है। और यह प्लेटफॉर्म वुमन स्टार्टअप इनोवेशन और स्टार्टअप प्रयासों को बढ़ावा देगा दोस्तों। तो दोस्त तो दोस्तों हाल ही में हमारी पंद्रहवीं राष्ट्रपति, जो कि पहली आदिवासी राष्ट्रपति है और दूसरी महिला राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू जी, इन्होंने अहमदाबाद गुजरात में हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में किस राज्य में फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या अयोध्या कैंट कर दिया गया?
तो दोस्तों हाल ही में उत्तर प्रदेश में फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या कैंट कर दिया गया। तो डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या कैंट कर दिया गया। और 2018 में फैज़ाबाद का नाम बदलकर अयोध्या कर दिया गया था। और कैंट यानी कि सैन्य या पुलिस क्वार्टर होता है। और भारत में टोटल 62 कैंट है। और अभी दोस्तों अयोध्या में एक चौक का नाम लता मंगेशकर जी के नाम पर रखा गया था। और यूपी के झांसी रानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया था। और दोस्तों अभी कजाकिस्तान देश की कैपिटल नूर सुल्तान से हटाकर अस्ताना कर दिया गया था। एक्चुअली दोस्तों कजाकिस्तान की पहली राजधानी अस्ताना ही थी। और दोस्तों उसको यानी कि अस्ताना को फिर नूर सुल्तान में किया गया और अब नूर सुल्तान से वापस से अस्ताना कर दिया गया दोस्तों कजाकिस्तान की राजधानी को। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश में फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या कैंट कर दिया गया है दोस्तों। और दोस्तों अभी नाम चेंज से रिलेटेड जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन थे उनके सभी के बारे में आपको जानकारी दे दूंगा। और दोस्तों हाल ही में इंडोनेशिया के जकार्ता ने नुसंतारा कैपिटल कर दी जकार्ता को हटा के। और हाल ही में राजपथ का नाम कर्तव्य पथ कर दिया गया। अरुणाचल प्रदेश के आर्मी कैंप का नाम बिपिन रावत जी के नाम पर रखा गया। और हाल ही में गुजरात के वडिया रेलवे स्टेशन का नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया। maharstra के औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर कर दिया गया। उस्मानाबाद का नाम धाराशिव कर दिया गया। और हाल ही में दौलताबाद फोर्ट का नाम बदलकर देवगिरी फोर्ट कर दिया गया। और, और दोस्तों हाल ही में तेलंगाना के न्यू सेक्रेटेरिएट कॉम्प्लेक्स का नाम डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के नाम पर रखा गया। अहमदाबाद मेडिकल कॉलेज का नाम नरेंद्र मोदी जी मेडिकल कॉलेज के नाम पे कर दिया गया। और हाल ही में अहमदाबाद में ही दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम, जिसका पहले नाम था दोस्तों मोटेरा स्टेडियम, उसका भी नाम प्रधानमंत्री ने अपने नाम पे यानी कि नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम कर दिया गया। और हाल ही में इंग्लैंड के लेसेस्टर स्टेडियम का नाम सुनील गावस्कर के नाम रखा गया। और हाल ही में वडोदरा के रेल यूनिवर्सिटी का नाम गतिशक्ति यूनिवर्सिटी कर दिया गया दोस्तों। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश के फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या कैंट कर दिया गया है दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में नेशनल पेंशन सिस्टम डे यह 2022 से ही शुरू हुआ है। वह कब दोस्तों मनाया जाएगा? तो हाल ही में 1 अक्टूबर 2022 से नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा दोस्तों, ऐसी भारत सरकार ने घोषणा की थी। तो भारत में सेवानिवृत्ति योजना, पेंशन योजना को बढ़ावा देने के लिए अभी हर साल 2022 से 1 अक्टूबर को नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा, ऐसा अभी घोषणा किया गया था, जिसका उद्देश्य क्या है तो रिटायरमेंट के बाद पेंशन सिस्टम के महत्व के बारे में जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए यह 1 अक्टूबर 2022 से अभी नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा, ऐसी घोषणा भारत सरकार ने की थी। तो pension fund regulatory and development authority ने हाल ही में 1 अक्टूबर 2022 से नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा, ऐसी घोषणा की थी। और हाल ही में तेलंगाना सरकार ने आसरा पेंशन योजना को शुरू किया गया था। तो हाल ही में 1 अक्टूबर 2022 से नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार 2022 से यूनकिंग टैंग जी को सम्मानित किया गया। तो हाल ही में कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी US की असिस्टेंट प्रोफेसर यूनकिंग टैंग जी को शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। तो हाल ही में china की प्रोफेसर है दोस्तों यूनकिंग टैंग जी, इनको ही शास्त्रा यानी कि शास्त्रा का फुल फॉर्म क्या है होता है दोस्तों, Shanmugha art science and technology and research academy Ramanujan पुरस्कार दोस्तों, यानी कि शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार 2022 से यूनकिंग टैंग जी को सम्मानित किया गया था, जो कि कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी US की असिस्टेंट प्रोफेसर है। और दोस्तों इस पुरस्कार में दस हज़ार डॉलर की राशि भी दी जाती है। और यह अवार्ड हर बत्तीस साल या कम के व्यक्तियों को मैथ्स में उनके असाधारण महत्व के बारे में जानकारी एवं जागरूकता बढ़ाने के लिए उन व्यक्तियों को दिया जाता है। बत्तीस साल ही दोस्तों क्यों दोस्तों इसका एज लिमिट रखा गया, तो बत्तीस साल की उम्र में ही रामानुजन जी का निधन हो गया था। तो यह अवार्ड हर साल बत्तीस साल या कम के व्यक्तियों को दिया जाता है दोस्तों। तो हाल ही में शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार जिसकी स्थापना 2005 में हुई थी, शास्त्रा यानी कि Shanmugha art science and technology and research academy Ramanujan award से हाल ही में यूनकिंग टैंग जी को सम्मानित किया गया। और दोस्तों हाल ही में बत्तीसवां बिहारी पुरस्कार माधव हाड़ा जी को दिया गया। हाल ही में चेंज मेकर अवार्ड सृष्टि बख्शी जी को दिया गया। और गोलकीपर्स ग्लोबल गोल अवार्ड 2022 जो कि मेलिंडा एंड बिल फाउंडेशन द्वारा चार व्यक्तियों को दिया गया था, जिसमें एक भारतीय थी डॉक्टर राधिका बत्रा जी, उनको दिया गया। और दोस्तों युगांडा की वेनिसा नकाटे और अफगानिस्तान की ज़ारा जोया भी उसमें शामिल थी। और 2021 का रामानुजन पुरस्कार डॉक्टर नीना गुप्ता जी जो कि एक प्रोफेसर ही थी दोस्तों मैथ्स की, उनको ही दिया गया था। तो हाल ही में शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार 2022 के बाईस से कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी US की असिस्टेंट प्रोफेसर जो कि यूनकिंग टैंग है उनको दिया गया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे 10 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों। और दोस्तों आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं।
तो हाल ही में World Migratory Bird Day अपन ने 8 अक्टूबर को मनाया। 2022 का Nobel Prize for Physics के रूप में Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन ज़िलिंगनर जी को दिया गया। हाल ही में ईरानी कप का खिताब शेष भारत ने जीता, रेस्ट इंडिया ने जीता, सौराष्ट्र को हरा के। और हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने पंकज त्रिपाठी जी को नेशनल आइकॉन के रूप में चुना गया। हाल ही में federation of international basketball association FIBA women's basketball world cup का खिताब यूएसए ने जीता दोस्तों, china को फाइनल में हरा के। हाल ही में डॉक्टर विवेक लाल जी को यूनाइटेड स्टेट ऑफ america में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में अनिल अग्रवाल जी जो कि वेदांता ग्रुप के अध्यक्ष है, उनको कनाडा में ग्लोबल इंडियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। हाल ही में Indian American chamber of commerce के चौवनवें नेशनल प्रेसिडेंट राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ललित भसीन जी को चुना गया। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने हर स्टार्ट नामक स्टार्टअप प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। हाल ही में उत्तर प्रदेश में फैज़ाबाद कैंट का नाम बदलकर अयोध्या कैंट कर दिया गया। हाल ही में 1 अक्टूबर 2022 से नेशनल पेंशन सिस्टम डे के रूप में मनाया जाएगा, ऐसी घोषणा की थी। और हाल ही में शास्त्रा रामानुजन पुरस्कार के रूप में हाल ही में युनकिंग टैंग जी को सम्मानित किया गया था दोस्तों। तो दोस्तों यह थे 10 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। और दोस्तों अभी बढ़ते हैं दोस्तों कल के क्वेश्चन की तरफ। तो क-, कल का क्वेश्चन क्या था, तो नोबेल प्राइज़ फॉर मेडिसिन 2022 गोes टू। तो दोस्तों स्वीडिश साइंटिस्ट है स्वांते पाबो जी, उनको अभी नोबेल प्राइज़ फॉर मेडिसिन 2022 के रूप में चुना गया। उन्होंने जीनोम सीक्वेंसिंग के बारे में रिसर्च और जानकारी एवं जागरूकता फैलाने के लिए अभी स्वांते पाबो जो कि एक स्वीडिश साइंटिस्ट है, उनको नोबेल प्राइज़ फॉर मेडिसिन 2022 के रूप में चुना गया है दोस्तों। तो दोस्तों कल के क्वेश्चन का आंसर था स्वांते पाबो फ्रॉम स्वीडन। तो दोस्तों, अ, यह था दोस्तों कल के क्वेश्चन का आंसर। और आज का क्वेश्चन कौन सा लेंगे दोस्तों, तो वही वाला लेते क्या, नोबेल प्राइज़ वाला, ठीक है, नोबेल प्राइज़ वाला ही लेते हैं। तो दोस्तों हाल ही में 2022 का नोबेल प्राइज़ फॉर फिजिक्स के रूप में किसे चुना गया वो आपको देना है इसका आंसर, जो, जो कि आपको एक हिंट दे देता हूँ। तो 2021 का नोबेल प्राइज़ फॉर फिजिक्स पुरस्कार क्लाउस हैसिलमैन, सुयुकुरो मनाबे, जियोर्जियो पेरिसी जी को दिया गया। तो इन्हीं के चलते अभी क्वांटम मैकेनिक्स में एक्सेलेंट वर्क के लिए 2022 का नोबेल प्राइज़ फॉर फिजिक्स के रूप में दिया गया है दोस्तों, जो कि आपको आज के क्वेश्चन में बताना है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे 10 अक्टूबर 2022 के महत्वपूर्ण Current Affairs दोस्तों।
आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और generalknowledge क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट Current Affairs Channel को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. और दोस्तों for Daily Quizzes, blogs and shorts videos follow our website that is W W W dot track exams dot com दोस्तों। तो दोस्तों this is गुरु भाई साइनिंग ऑफ। जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।